नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का। आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री विद्या चैनल और NCERT OFFICIAL। मैं हूं आपके साथ धर्मेंद्र सिंह। अ, हिंदी की आज हम बात करने वाले हैं और रेखा चित्र के बारे में हम समझेंगे, क्योंकि जो टॉपिक मैंने आपको बताया था अभी, बालगोबिन भगत, जो कि रामवृक्ष बेनीपुरी जी का रचित एक खूबसूरत एक रेखा चित्र है। क्या खोज इसकी खास बातें हो सकती हैं, समझेंगे थोड़ी सी देर में। पहले आप, अगर आपके प्रश्न कोई क्वेरी है तो आप कॉल बैक करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर, देख लें आप double eight double zero four four zero five five nine पर। मेल कर सकते हैं आप D T H dot class ten at the rate C I T dot N I C dot in पर। इस प्रोग्राम को लाइव देखने के लिए आप PM eVidya चैनल का चैनल नंबर 10 और NCERT OFFICIAL का यूट्यूब चैनल, अ, जाकर देख सकते हैं। वहाँ पर इस प्रोग्राम के साथ सीधे-सीधे जुड़ सकते हैं। समय है अपने एक्सपर्ट को इनवाइट करने का और उनसे हम समझेंगे कि रेखा चित्र की खासियत क्या है, क्यों इसकी आवश्यकता है और कक्षा 10 के, अ, पैमाने तक आते आते, अ, क्लास के लेवल तक आते आते इसकी महत्वता आखिर क्यों बढ़ जाती है। बहुत बहुत स्वागत है, अ, सर डॉक्टर नरेश कोहली, जो कि दिल्ली N C E R T से हमारे साथ मुखातिब हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद धर्मेंद्र जी, नमस्कार।
रेखा चित्र की हमने बात करी है, कक्षा 10 की बात कर रहे हैं, समझ लेते हैं आखिर क्या है।
हाँ, जैसे कि आपने बताया कि हम आज कक्षा दस की जो हमारी NCERT की टेक्स्ट बुक है, पाठ्य पुस्तक है, उसमें एक पाठ शामिल है रामवृक्ष बेनीपुरी जी का।
जी। हम्म।
और वो जैसा आपने बताया भी है कि वो एक रेखा चित्र है और रेखा चित्र भी बहुत छोटा सा है।
हम्म।
आज इस पाठ को चुनने के पीछे हमारा एक तात्कालिक सा उद्देश्य है, वो ये है कि जब हम इसको देख रहे थे तो मुझे लगा कि शायद जो अभी हमारी कहना चाहिए कोरोना काल में जो परिस्थितियां चल रही है उसको देखते हुए जिस तरह से पाठ्यक्रम को थोड़ा सा आगे पीछे किया गया है, तो उसमें ये कहीं ना कहीं हमारी जो ज़रूरत है वो फिलहाल उसमें ये पाठ शामिल है।
हम्म।
तो मैंने कहा, मैंने सोचा कि चलो बच्चों से इसी पे बातचीत की जाए ताकि वो उनके कुछ जिनकी ज़रूरतें हैं उनके काम आ सके।
शामिल है जी।
इससे पहले कि हम इस पाठ के बारे में विस्तार से चर्चा करें, दरअसल इससे पहले थोड़ा सा हमें इनके जो रचनाकार है उनके जीवन परिचय से भी थोड़ा सा हमें परिचित हो जाएंगे तो वो पाठ समझने में हमें आसानी होगी।
हम्म। आसानी हो जाएगी जी जी।
क्योंकि कई बार होता क्या है कि इसमें जो रेखा चित्र की बात है वो खास बात ये है कि रेखा चित्र में जो व्यक्ति किसी भी दूसरे व्यक्ति का रेखा चित्र खींचता है, यानी शब्दों से या आकृति जो बनाता है, शब्द चित्र जो बनाता है, उसमें उसका मैं कहीं ना कहीं शामिल होता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
वो उन घटनाओं को ऐसे प्रस्तुत करता है कि मानो वो उसके जीवन का एक हिस्सा है और वो उन्होंने उसको साक्षात रूप में देखा है।
अंग हिस्सा हो, अंग हो। हम्म।
इसमें भी लगभग वैसी ही बात है। बेनीपुरी जी ने अपने गांव का कह लीजिए कि अपने अनुभव को एक जो बालगोबिन भगत हैं उनके बारे में विस्तार से बताया है।
जी।
स्वयं रामवृक्ष बेनीपुरी जी बिहार के रहने वाले थे और जैसा कि इनके नाम के आगे भी लगा हुआ है, बेनीपुर इनके गांव का नाम है और उसी से इन्होंने अपने नाम में उपनाम बेनीपुरी जोड़ लिया।
बेनीपुरी लगा दिया। जी जी
मुजफ्फरपुर जिला है बिहार में, वहाँ पे है।
जी।
और 1899 में इनका जन्म है, दिसंबर के महीने में। और जैसा कि पता नहीं, ये एक अक्सर सामान्यतः ये देखने में आता है कि जो साहित्यकार हैं उनका बचपन बड़ा कष्ट में ही गुजरता है।
सर एक एक, एक सामान्य सा प्रश्न भी मैं आपसे यही रखना चाहूँगा।
और <laughs> एक ये बड़ा सब में ही मैं तो पढ़ता हूँ, तो वो दुर्घटना इनके साथ भी हुई कि बचपन में इनके माता-पिता गुजर गए और जो पालन पोषण है वो मौसी के यहाँ हुआ और फिर दसवीं तक पढ़ाई की, लेकिन पढ़ने में वो काफ़ी अच्छे थे और जिसका असर हमें देखने को मिला कि दसवीं के बाद वो जो उस समय की ना केवल अपनी पढ़ाई के साथ-साथ बल्कि 1920 में जो हमारा स्वाधीनता आंदोलन था, जो असहयोग आंदोलन था, उसमें उसकी भागीदारी की तरफ ये बढ़ गए और जो स्वाधीनता की जो भावना है, जो आज़ादी की जो भावना है, वो धीरे-धीरे इनमें दृढ़ होती गई।
ओके। हम्म। अच्छे थे, प्रखार बुद्धि के थे। जी। हम्म। हम्म। बढ़ गए।
और उसका परिणाम ये हुआ कि आज़ादी तक लगभग 8-9 साल तक ये जेल में रहे।
अरे वाह।
इससे आप अंदाजा लगाइए कि इनके व्यक्तित्व का जो निर्माण हुआ उसमें स्वाधीनता की, आज़ादी की, संघर्ष, पूरा क्रांतिकारी एक तरह का जीवन रहा।
वो, वो पूरा क्रांतिकारी परिदृश्य। हम्म।
और इन्होंने जो लिखा फिर उसमें भी उनका असर आया कि जैसे कि मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पे है कि जेल में इनके साथ जेपी जयप्रकाश नारायण जी भी, तो बाद में इन्होंने उनकी जीवनी भी लिखी और बहुत सारी पत्र पत्रिकाओं का इन्होंने, क्योंकि इनका मूल उद्देश्य ये हुआ कि भाई हमें अपनी स्वाधीनता के लिए, अपनी जो तरक्की है उसके लिए काम करना, और पूरी तरह से ये उसी को डेडिकेटेड हो गए।
उसमें भी दिखा। जी। जयप्रकाश नारायण जी। संपादन किया। हम्म, हम्म।
आ, एक चीज जो शायद आप पूछना चाह रहे थे, कुछ आगे बताइए क्या कह रहे थे?
जी। मैं मैं ये पूछना चाह रहा था कि जब भी हम किसी लेखक की रचनाकार की बात करते हैं और शुरुआती जो उनका दौर होता है वो बहुत ही संघर्ष से भरा हुआ होता है और कहते हैं कि आप जब लेखक बनते हैं तो फिर उसमें एक जो बात निकल कर आती है कि शायद उस उतनी ख्याति प्राप्त आप शायद नहीं हो, लेकिन जब वो अपनी कलम से किसी चीज़ को पन्ने पर उतारते हैं तो ऐसा लगता है कि उनसे बड़ा कुछ है ही नहीं।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। देखिए, इसमें ये सही बात है कि जब व्यक्ति के अनुभव उन संघर्षों के साथ बनते हैं तो निश्चित रूप से वो संघर्ष आपको उनके लेखन में भी दिखाई देगा। अन्यथा होता क्या है कि कई बार अगर आपको सब कुछ समय पे मिल रहा है और कई बार तो ज़रूरत से ज़्यादा भी मिल रहा है, तो उसका परिणाम ये होता है कि जो हमारे बड़े समाज की अनुभूतियां हैं हम उस दायरे से कट जाते हैं।
हम्म,
जिसको कहते हैं ना कि अगर मान लीजिए अभिजात्य जीवन कोई जीता है तो उसके अनुभव अभिजात्य जीवन के तो हो सकते हैं, लेकिन जो ग्रामीण परिवेश में जो आम आदमी है, जो आम समुदाय है, उसकी जो अनुभूतियां हैं, कष्ट है, संघर्ष है, वो आपको वहां नहीं दिखाई देंगे, और दिखाई भी देंगे तो फिर वो बनावटी दिखाई देंगे।
हम्म, हम्म,
एक चीज़ और आपने इशारा किया, उससे मुझे एक चीज़ याद आई कि बहुत पहले हम लोगों ने इनकी एक इसी तरह का निबंध था वो पढ़ा था, शायद आपने भी पढ़ा होगा, कि नीम की ईंट।
हम्म।
एक बे, बेहद खूबसूरत उदाहरण के माध्यम से इन्होंने उस चीज़ को समझाया। जैसे कि जो नीम की ईंट होती है वो सबसे मजबूत होती है और वो सबसे गहराई में नीचे जाके दफन हो जाती है, लेकिन आप कहते हैं ना बाद में ख्याति मिलती है।
मजबूत, हाँ। हम्म। हम्म।
जो लोग देखते हैं वो नीम की ईंट को याद नहीं रखते, जो कंगूरा बनता है ऊपर और जो कलश बनता है ऊपर जाके उसको लोग देखते हैं और उसकी तारीफ करते हैं, लेकिन ये नहीं कहते हैं कि हमें कभी भी उस नीम की ईंट को नहीं भूलना चाहिए जो कि उस कंगूरे की खूबसूरती के लिए अपना जीवन कुर्बान कर देती है।
या एक्चुअली एग्जैक्टली, मतलब कितनी खूब
तो ये जो संघर्ष है, ये जो बलिदान है, ये कहीं ना कहीं इनके व्यक्तित्व में भी, और ये बार बार इनके यहाँ आपको ये दिखाई देगा। और समय तो इनका लगभग 68 69 का रहा और 1968 में इनका देहांत हुआ।
हम्म।
और शायद अगर मैं सही हूँ तो एक दो दिन पहले सितंबर में ही इनका वो पुण्यतिथि आती है। और जैसा मैंने कहा कि इन्होंने एक इनके व्यक्तित्व का बहुत बड़ा हिस्सा इनका पत्रकार जो है, संपादक जो है, वो पत्र पत्रिकाओं में लिखने लगे और बहुत सारी उनका संपादन किया। देखिए, अगर आप इनकी दैनिक हो, साप्ताहिक हो, मासिक हो, बहुत सारी है।
बहुत सारी पत्रिकाएं जी।
और पत्रिकाएं जैसे तरुण भारत, किसान मित्र, बालक, युवक, योगी, जनता, जनवाणी और नई धारा, ये कुछ उल्लेखनीय उनकी तरफ का।
किसान मित्र।
मैं तो इनका क्रम भी देख रहा था कि बालक, युवक और योगी, कि एक ये देखने वाली बात है कि, कि क्या रेंज क्या रही होगी उनकी।
हाँ, वो एक चीज़ देखिए सर, हाँ मैं उसी पर ही आ रहा था।
देखिए आप कि तरुण भारत सब, और अगर हम पूरा एक साथ इनका लेखन देखना चाहें तो हमें बेनीपुरी रचनावली नाम से मिलेगा, जो कि आठ खंडों में प्रकाशित है, वो जरूर देखना चाहिए।
हम्म।
और इसी क्रम में कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं, जो कि ये केवल महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, इनकी सूची लंबी है।
बहुत लंबी होगी जी।
और जैसे एक इनका उपन्यास है पतितों के देश में, चिता के फूल कहानी है, और अमपाली, जो आम्रपाली जिसकी कथा चर्चित है, वो नाटक है।
हम्म।
नाटक इन्होंने बहुत सारे लिखे।
बहुत लिखते हैं,
और माटी की मूर्तें, ये जो रेखा चित्र जिस पे आज हम बातचीत करेंगे, ये इसी संग्रह में है, इसी रेखा चित्र वाले माटी की मूर्तें की मूर्तें तो आप देखते हैं, लेकिन ये माटी की मूर्तें हैं।
बात कर रहे हैं। हम्म।
इसमें कहीं मैंने शायद सही हूं तो मैं कि ये माटी की मूर्तें हैं जो सोने से भी ज़्यादा महंगी हैं और माटी के मोल बिक जाती हैं। तो ये अर्थात इनकी महत्वपूर्ण हम जो है, शायद उनका महत्व हम उतना रेखांकित नहीं कर पाते, लेकिन यहाँ लेखक ने कर दिया है।
हम्म।
यात्रा वृत्तांत है, पैरों में पंख बांधकर, जंजीरें और दीवारें, ये संस्मरण है जो जेल में रहा, उनका उस समय के दौरान की ये रचनाएं हैं।
हम्म।
आप इनकी जो सारी, जैसा मैंने पहले भी कहा कि स्वाधीनता की चेतना, मनुष्यता की चिंता और इतिहास की युग अनुरूप जो व्याख्या है, यानी अपने समय के हिसाब से जो उसकी व्याख्या की, वो बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म, हम्म।
और एक हम प्रेमचंद का नाम लेते हैं तो सब लोग बोलते हैं कि हाँ ये कलम के सिपाही थे, लेकिन इनके बारे में जो कहा जाता है कि ये कलम के जादूगर थे।
जी, क्या बात है।
और जादूगर भी ऐसे कि जिस विषय को छूते थे इनकी लेखनी ऐसे चलती थी मानो कोई जादू कर रहा है। तो
जी, वो तो अ, देखें सर, अगर हम सामने इस पीपीटी पे देखें, सामने जहाँ पर हम तरुण भारत पे मैं जा रहा हूँ, भारत को भी अगर वो लिखित करें तो उसके सामने उन्होंने उन्होंने तरुण शब्द लगाया हुआ है।
हाँ हाँ जी जी
तो भारत भी वो कैसे डेवलप हुआ, उसके बाद किसान मित्र की तरफ आए और फिर धीरे धीरे फिर वो अ, अ, या,
बिल्कुल बिल्कुल हाँ हाँ ये क्रम बेशक ना हो अलग अलग समय पे, लेकिन महत्वपूर्ण।
अब लेकिन वो देखिए किस तरीके से पिरोया गया है कि आखिर वो कैसे एक, अ, उस पर तरफ जा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
हाँ जी, बाल गोविंद भगत।
जैसा मैंने कहा कि ये जेल के दौरान ही इन्होंने इस इसको लिखा, और जो माटी की मूर्तें थी उसमें बहुत कई व्यक्तियों के व्यक्ति जिनसे ये परिचित थे या जो इनके गांव में संपर्क में थे, कि उसी में से हाँ बालगोबिन भगत, ये एक रेखा चित्र है।
शुक्र है जेल में कम से कम लिखा तो उन्होंने। हम्म।
और ये देखिए आपको इस भगत शब्द से अंदाजा होगा कि किसी बाबा की, साधु की, यानी एक जो भक्ति भाव वाला है उनकी चर्चा है।
हम्म। हम्म।
और इसमें जो है मनुष्यता, लोक संस्कृति और सामूहिक चेतना का कहीं ना कहीं आभास आपको दिखाई देगा।
जी।
जो मुख्य बात है वो ये कहना चाह रहे हैं कि भगत जिसको हम कहते हैं, साधु जिसको हम कहते हैं, सन्यासी जिसको हम कहते हैं, वो किसी की वेशभूषा से निर्धारित नहीं होता, किसी आडंबर से निर्धारित नहीं होता।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
उसका जो आधार होता है वो हमारा मानवीय सरोकार जो होता है, मनुष्यता जो होती है वो होता है। और इसमें इस इनके जो साधु रूप है वो तो है ही है, इसके साथ साथ इसमें एक दो ऐसी महत्वपूर्ण और कहना चाहिए क्रांतिकारी बात है जो आज भी जब संदर्भ आएगा तो हम उस पर बात करेंगे। जिस तरह की रूढ़ियां समाज में हैं उनके ऊपर कठोर प्रहार किया गया है एक तरफ से और बहुत सहज रूप में। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि ग्रामीण जीवन की जो झलकियां हैं और ग्रामीण जीवन में भी ऋतुओं का जैसा सुंदर वर्णन किया है, आप देखेंगे जब हम इसको करेंगे बातचीत इस पे तो लाजवाब।
जी।
आप एकदम, अगर आप देखिए लेखक का कमाल यही है कि वो कुछ शब्दों के माध्यम से, कुछ रेखाओं के माध्यम से पूरा एक दृश्य क्रिएट कर देता है, पूरा का पूरा एक सीन आपके सामने आ जाएगा।
जी, जी।
और इसके सीधे सीधे आप हम अपने पाठ पे कहिए कि संस्मरण पे आए, रेखा चित्र पे आए तो वो देखिए वो क्या है।
देखिए, बातचीत में ये केवल किसी व्यक्ति के बारे में नहीं, मैं हर अपनी बातचीत जब भी हम आपसे संपर्क में अपने विद्यार्थियों से, शिक्षकों से बातचीत करते हैं तो ये जरूर कहते हैं कि ये चीजें ऐसे नहीं, पढ़ने को तो आप पढ़ लीजिए, इसमें विद्यार्थी पढ़ेंगे, टीचर पढ़ाएंगे, जो भी है, लेकिन आप इसके माध्यम से कोशिश करिए कि उस पढ़ने पढ़ाने की संस्कृति और प्रक्रिया के साथ साथ आप खुद भी कोशिश करिए।
जी।
जैसे मैं सोचता हूं कि मैं जब भी इस तरह के स्केच, महादेवी वर्मा भी मुझे याद आती है इनको पढ़ते हुए, और कि उन्होंने भी बहुत सारे रेखा चित्र, शब्द चित्र बहुत सुंदर संस्मरण बनाए, लिखे।
हम्म, हम्म।
आप इनको भी देखिए, वही भाषा, वही उसी तरह का अंदाज आप इनको, इनके यहाँ दिखाई देंगे। अब सबसे पहले अगर मैं आपका ही कहूँ, जब मान लीजिए मैं धर्मेंद्र से मिला कि मैंने देखा कि हाँ भाई देखने में हट्टे कट्टे सुंदर है, एक स्वस्थ शरीर, तो अब आप लिखना शुरू करिए तो ये एक संस्मरण बन जाएगा, ये एक रेखा चित्र बन जाएगा।
जी, क्या बात है।
और कैसे उन्होंने शब्दों से इसको खींचा है, देखिए कि बालगोबिन भगत मझोले कद के गोरे चिट्टे आदमी थे, सीधी सी बात है, साठ से ऊपर के ही होंगे, बाल पक गए थे, लंबी दाढ़ी या जटाजूट तो नहीं रखते थे, किंतु हमेशा उनका चेहरा सफेद बालों से ही जगमग किए रहता था।
जी।
अब ये दाढ़ी नहीं रखते थे, जटाजूट लंबी चौड़ी दाढ़ी नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं साठ साल से ऊपर हैं तो वो सफेद बालों की चमकार जो है वो आपको दिखाई देगी।
हम्म, हम्म।
कपड़े बिल्कुल कम पहनते, कमर में एक लंगोटी मात्र और सिर में कबीर पंथियों की सी कनपटी टोपी। ये जो कबीर पंथियों की जो कनपटी टोपी टोपी है, ये बहुत महत्वपूर्ण है इसमें, क्योंकि इनका जो पूरा जीवन है, जो विचार है, जो व्यवहार है, वो इसी कबीर पंथ की वजह से बना है।
अच्छा, ओके।
अर्थात ये जो भगत है, जो इनका पूरा, ये कबीर पंथी हैं।
हम्म।
जैसे कि कबीर के वो दोहे हैं, कबीर के जो पद हैं, उनको गाते हैं और उसमें पूरी तरह से लीन रहते हैं। और वो केवल ऊपरी नहीं है कि केवल आप अपने मनोरंजन या कहिए कि दिखावे के लिए नहीं है, वो पूरी तरह से उसमें ढल गए हैं।
हम्म। वास्तविक जीवन में अपनाया हुआ है।
और इसके साथ साथ कि थोड़ा सा उसमें ये देखिए, जब जाड़ा आता तो एक काली कमली ऊपर से ओढ़े रहते, मस्तक पर हमेशा चमकता हुआ रामानंदी चंदन। आप देखिए जैसे एक साधु का वेश जैसा होता है, जो नाक के एक छोर से ही औरतों के टीके की तरह शुरू होता, गले में तुलसी की जड़ों की एक बेडौल माला बांधे रहते। अब गले में आप देखिएगा एक रहता है सामान्यतः जो, तो लेकिन अब इसकी व्याख्याएं समय के साथ बदल सकती हैं।
जी जी।
मुझे कभी-कभी खतरा ये लगता है कि अगर कोई कहे कि ये तो आज़ादी से पहले लिखा गया है, अब कहे कि भाई औरतों की तरह लगाए हुए थे टीका, ये एक, एक उस समय का ये है कि हाँ, और आज भी है, इसकी अपनी अपनी व्याख्या है।
हाँ, तो उस समय एक चीज।
लेकिन खैर दूसरी उसमें क्या कह रहे हैं ये कि ऊपर की तस्वीर से यह नहीं माना जाए कि बालगोबिन भगत साधु थे, कि बाबा नहीं थे कि भाई घर बार छोड़ दिया, बिल्कुल गृहस्थ, पूरी तरह से पारिवारिक जीवन जीने वाले।
भगत साधु थे। जी जी जी।
ये जो अब यहाँ पे आता है, जो मैं है कि जो बताने वाला है, जो लेखक है, जो उसका रेखा चित्र खींच रहा है, वो कहता है कि उनकी गृहिणी की तो मुझे याद नहीं, उनके बेटे और पतोहू को तो मैंने देखा था, थोड़ी खेती बाड़ी भी थी, खेती बाड़ी भी थी, एक अच्छा साफ सुथरा मकान भी था।
हम्म जी। हम्म। तो मैंने देखा जी। मकान भी था, ठीक है।
अब आप देखिए एक में वो कैसे रहते थे, कैसे पहनावा था, दूसरे में दो ही चार लाइनों में उनकी गृहस्थी का भी एक आपने रेखा चित्र खींच दिया उसमें।
सब कुछ बता दिया जी।
अब ये जो है दूसरा जो है कि वो साधु उस तरह के साधु नहीं थे, ऊपर की तस्वीर से ये आपको अंदाजा लगेगा कि वो टिपिकल बाबा नहीं थे, वो पूरी तरह से घरेलू जीवन जीने वाले थे, किंतु खेती बाड़ी करते, परिवार रखते भी बालगोबिन भगत साधु थे, साधु की सब परिभाषाओं में खरे उतरने वाले।
गृहस्थ थे जी, बाबा नहीं थे जी।
अब आप सवाल इसमें बाद में ऐसे ही बनते हैं कि अगर वो साधु थे तो किस तरह के थे।
वही।
ये कबीर को साहब मानने वाले, कबीर पंथ में एक ये मान्यता है कि वो अपने कबीर को, गुरु को साहब कह के पुकारते हैं, उन्हीं के गीतों को गाते, उन्हीं के आदेशों पर चलते, कभी झूठ नहीं बोलते, खरा व्यवहार करते, किसी से भी दो टूक बात करने में संकोच नहीं करते, न किसी से खामखा झगड़ा मोल लेते, किसी की चीज नहीं छूते, न बिना पूछे व्यवहार में लाते।
साहब बोलते हैं।
और ये सारी विशेषताएं देखिए किस तरह से उनके व्यवहार की हैं।
जी।
इस नियम को कभी-कभी इतनी बारीकी तक ले जाते कि लोगों को कौतूहल होता कि भाई इतनी बारीकी से कैसे उसको फॉलो कर रहे हैं ये। कभी एक यहां तक कि देखिए ये उस समय की परिस्थितियां कि लोग अपने शौच वगैरह के लिए बाहर जाते थे तो दूसरे के खेत में भी नहीं बैठते थे, तो लेकिन उनकी सब चीज साहब की थी, जो कुछ खेत में पैदा होता सिर पर लाद कर उसे पहले दरबार में, साहब के दरबार में ले जाते, जो उनके घर से चार कोस दूर पर था एक कबीर पंथी मठ से मतलब वह दरबार में भेंट रूप रख कर, सॉरी भेंट रूप रख लिया जाकर, जाकर प्रसाद के रूप में जो उन्हें मिलता मिलता उसे घर लाते।
जी जी जी। खेत में बैठ गए। <laughs> साहब के दरबार ले जाते हैं।
और उसी से कि पहले आप गुरु के साहब के दरबार में जो फसल हुई आप उसको भेंट कर दिया आपने, और फिर जितनी आपको जरूरत है वो आपने ले ली, कि भेंट और प्रसाद का इसी से उनका गुजारा होता।
उसका जी। हम्म। अपने घर को चलाने के लिए।
और ये अब कह रहे हैं कि मुझे जो बालगोबिन भगत में सबसे अच्छी चीज लगती थी, जो मुझे खींचती थी, जो रचनाकार को बेनीपुरी जी को, वो कहते हैं कि मैं उनके गायन पर था जो इतना मीठा था, उस पर पूरी तरह से मोहित था, मुग्ध था।
गाते थे।
वो मुझे ऐसा लगता था कि जैसे कबीर के जो सीधे साधे पद हैं वो भी उनके कंठ से निकलकर मानो जिंदा हो जाते थे, सजीव हो जाते थे।
सजीव क्या बात है।
और अब आइए दूसरी बात जो मैं कह रहा था कि इसमें जो ऋतुओं का वर्णन है कि हम उसके पाठ के साथ साथ ही चल रहे हैं कि आषाढ़ की रिमझिम है।
जी जी।
आप एक इसमें हम एक ही पढ़ेंगे आषाढ़ की। देखिए अब एक चीज हमारे विद्यार्थियों को जानने की थोड़ी सी जरूरत है कि हम शायद जनवरी फरवरी के इस पॉपुलर कहना चाहिए उसमें, तो जो हमारे विक्रम संवत वाले जो महीने हैं हम उनको थोड़ा सा भूल से गए हैं, तो लेकिन उस समय तो इस्तेमाल होते थे, अब भी चाहे तो हम उनको देख सकते हैं।
या जी जी।
आषाढ़ का मतलब अब बहुत सारे बच्चों को यही अंदाजा नहीं हो पाता कि आषाढ़ मतलब कब।
I think July, जून जुलाई के महीने।
हाँ, जून में, जून के आसपास कहिए कि आषाढ़ में बारिश शुरू हो जाती है और रिमझिम, इससे अंदाजा लगा लीजिए, उसमें शब्द भी आता है कि आषाढ़ की रिमझिम है, समूचा गांव खेतों में उतर पड़ा है, कहीं हल चल रहे हैं, कहीं रोपनी हो रही है।
हम्म।
रोपनी जैसे ही थोड़ी बारिश हो जाती है तो फिर उसके बाद धान की रोपनी शुरू हो जाती है।
जी।
अब कौन क्या कर रहा है ये भी बड़ा मजेदार है। धान के पानी भरे खेतों में बच्चे उछल रहे हैं, औरतें कलेवा, सुबह का जो नाश्ता होता है, कलेवा लेकर मेंढ, मेंढ देखिए जैसे जो होता है खेत में जो डिवाइडर बनाते हैं हम मिट्टी के, वो बैठी हैं, आसमान बादल से घिरा, धूप करना।
हम्म, बीच की रास्ता जो है जी।
अब कल्पना करिए रिमझिम आसमान, बारिश, धान खेत, रोपनी और बच्चे, ठंडी पुरवाई चल रही है। ऐसे ही समय, अच्छा शायद ये कट रहा है थोड़ा सा, ऐसे ही समय, हम्म,
चलिए तीन मिनट का वक्त है, हम जल्दी से इसको कंप्लीट कर लेंगे।
अच्छा कितनी मिनट है?
जी, तीन मिनट का समय हमारे पास बाकी।
अच्छा ये तो उल्टा हो गया इसका मतलब।
<laughs> इतना खूबसूरत ही रेखा चित्र है।
खैर मैं कहना ये चाह रहा हूं कि अगर इस पाठ में आप देखेंगे ऋतुओं का, लेकिन इसमें दो मार्मिक प्रसंग हैं, उनकी जरूर मैं चर्चा करना चाहूंगा।
जी जी जी।
एक तो ये इनका एक इकलौता पुत्र है जो कि थोड़ा कमजोर है। वो ये कहते हैं कि हाँ, बेनीपुरी जी कहते हैं कि नहीं, हमें कमजोर की ज्यादा देखभाल करनी चाहिए और उनकी सहायता ज्यादा करनी चाहिए। और कुछ समय के बाद इसमें यह संदर्भ भी आता है कि उनके पुत्र की जो है असामयिक जो कहिए मृत्यु हो जाती है। उस समय में भी ये अपने जो कबीर के गायन में इतने रहते हैं, कहना चाहिए लीन, कि वो ये सोचते हैं कि ये आत्मा और परमात्मा का मिलन और बिछड़न वाला खेल है, और जो सबसे क्रांतिकारी बात यह है कि आज भी लोग उसको सहज स्वीकार नहीं कर पाते कि इनकी बेटे को जो उनकी जो चिता है, उसको जो अग्नि है, वो उनकी पुत्र वधु देती है कि वो अपनी बेटे की पत्नी से ही उसको अग्नि दिलवाते हैं, जो कि आज भी एक बहुत सामान्य बात सी नहीं देखी जाती।
हम्म हम्म।
और उसके बाद जो है ये कहते हैं कि जैसे ही श्राद्ध की अवधि पूरी होती है, वो कहते हैं अब उनके भाई को बुलाते हैं क्योंकि अकेले हैं, तो कहते हैं आप इसको ले जाइए और इसकी दूसरी शादी करवाइए। ये आप एक के बाद एक जो है क्रांतिकारी इसमें जो पक्ष है कि अगर आप विधवा हैं और किसी भी परिस्थिति में हैं तो उसका विकल्प खोजिए।
क्या बात है।
आपने उनकी कहा कि वो कहती नहीं आप बहुत तंग होंगे, बुढ़ापे में अकेले रह जाएंगे। वो बोला या तो तुम जाओ नहीं तो फिर मैं घर से जाता हूँ। <laughs> तो ये एक धमकी का इस्तेमाल भी करते हैं। और अंत में ये अपनी दिनचर्या, गायन, मार्मिक प्रसंग है इसमें, गाय ऋतुओं के हिसाब से, गर्मियों के, सर्दियों के, बारिश के, ठंड में कड़कड़ाके की ठंड में भी कैसे ये सुबह सुबह अपना नहाना धोना, जो नदी पे स्नान करना। और इसी क्रम में ये हर साल जो कहना चाहिए गंगा स्नान के लिए जाते हैं और वो शरीर साथ नहीं देता अंततः वो उपवास की वजह से धीरे धीरे, और एक दिन जैसी कहना चाहिए इनका जीवन कबीर में है, वैसे ही एक दिन वो उनका जीवन सोते सोते ही वो चले जाते हैं। अद्भुत पाठ है, हमने केवल एक दो झलक देखी उसकी कि आप कहना ये मैं चाह रहा हूं कि अगर किसी विचार को जब आप समझते हैं, अपने जीवन में ढालते हैं, तो उसका जो सकारात्मक पक्ष है वो देखना चाहिए। आप आडंबरों में नहीं, साधु बाबा बनना कोई इनका उद्देश्य इस भगत का, इस ना इस लेख का उद्देश्य है, ना बेनीपुरी जी का है।
बिल्कुल।
जो उसमें सकारात्मक चीजें हैं और उसको आगे लाके ये बताना कि साधु है वो व्यवहार से होता है, वेशभूषा से नहीं।
यस, वेशभूषा से नहीं।
और वो इस मामले में बालगोबिन भगत की गीत संगीत से लेके उनके दैनिक जीवन में वो अद्भुत चरित्र हैं और इसीलिए वो हम लोगों को याद भी रह जाते हैं।
निश्चित रूप से। आपने एक चीज़ देखी होगी कि रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने जो अभी एक रेखा चित्र हमारे सामने रखा था बालगोबिन जी के कैरेक्टर के रूप में, वहाँ पर एक लाइन थी कि उन्होंने कुरीतियों के ऊपर काफ़ी प्रहार किया। अब चूंकि उनके बेटे की मृत्यु हो गई थी, उनकी जो बेटी बहू थी, उनको उन्होंने बोला कि आप इनका दूसरा विवाह करा दीजिए। कहीं ना कहीं ये भी एक उस कुरीतियों पर आघात था, वो समय था और वहाँ पर उन्होंने इस बात को बोला।
बिल्कुल।
तो निश्चित रूप से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो उनका कैरेक्टर था, जो उन्होंने कबीरपंथी विचारधारा को न केवल वाणी के स्तर पर बल्कि दैनिक जीवन में भी, स्वयं के जीवन में भी उसको उतार कर रखा हुआ था, वो कहीं ना कहीं किसी एक आंचलिक मर्मीयता का पुट आपके सामने रखता है और क्या कमाल का ये कैरेक्टर था। समय आड़े आ गया, नहीं तो हम और भी बहुत सारी बातें।
नहीं, बिल्कुल, ये मैं चाहूँगा कि कोई बात नहीं, हम, हमारा उद्देश्य, फिर मैं ये कहता हूँ कि हम केवल बच्चों को पाठ के साथ चलना सिखाते हैं कि आप इसको स्वयं पढ़िए, आप उसका स्वयं अर्थ बनाइए, जो आप अर्थ बनाएंगे वही स्थायी होगा, उपदेश से बात नहीं बनेगी जो इसमें।
चलिए, खास पैगाम आप लोगों के लिए था, आप ज़रूर इसको फॉलो करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस जुड़ाव के लिए सर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर नरेश कोहली, आप स्टूडियो में और आपने इतना अच्छा रेखा चित्र हमारे सामने रखा, बहुत सारी बातें बताई।
जी धन्यवाद।
अगला जो सेशन है वो है मैथमेटिक्स से संबंधित कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए, जहां पर आप समझेंगे लाइंस एंड एंगल्स। छोटे से ब्रेक के बाद स्टे ट्यून्ड।